हम सभी लोगों का यूनिक लव हेट रिश्ता होता है लाल मिर्ची के साथ। ये हमेशा ही वर्ल्ड में एक हॉट टॉपिक रहता है उसके हेल्थ और न्यूट्रिशनल बेनिफिट्स की वजह से। खाने में स्पाइसी टेस्ट लाने के अलावा चिलीज में मेडिसिनल वैल्यू भी बहुत होती है। कहते हैं chilli peppers यानी कि लाल मिर्च में एक कैप्साइसिन नाम का सब्सटेंस होता है, पंजेंसी का कैरेक्टरिस्टिक देता है। लेटेस्ट स्टडीज से मालूम पड़ा है कि चिलीज में मिलने वाला चिली हीट कंपाउंड से लंग कैंसर स्प्रेड होना स्लो हो जाता है।
पर दोस्तों, अब शुरू करने से पहले हमारे चैनल से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चैनल ASKIGURU को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Fight inflammation. Studies ने ये प्रूव किया है chilli pepper sensory nerve fibre disorders का इफेक्टिव ट्रीटमेंट है, इंक्लूडिंग पेन जो arthritis, psoriasis and diabetic neuropathy से एसोसिएटेड है। Natural pain relief. Topical capsaicin अब एक रिकॉग्नाइज्ड ट्रीटमेंट ऑप्शन है ऑस्टियोआर्थराइटिस पेन के लिए, और कुछ स्टडीज ने ये भी बताया है कि पेन मैनेजमेंट, डायबिटिक न्यूरोपैथी के लिए लिस्टेड बेनिफिशियल ट्रीटमेंट में से ये एक है। Lose weight. आपको जो हीट फील होती है हॉट chilli peppers खाने के बाद, उस हीट को प्रोड्यूस करने के लिए आपकी बॉडी एनर्जी और कैलोरीज यूज करती है, जिससे वेट लॉस होता है। अगर स्वीट रेड पेपर्स के अंदर जरा सा भी हीट प्रोड्यूसिंग इंग्रेडिएंट होता है तो उसके वजह से आपकी बॉडी 20 मिनट तक हीट प्रोड्यूस करती है। Clear congestion. Capsaicin सिर्फ पेन रिड्यूस नहीं करता बट पेपरी हीट भी सीक्रेट करता है, जो हेल्प करता है म्यूकस निकालने में आपकी बॉडी में से। कार्डियोवैस्कुलर बेनिफिट्स। स्टडीज ने यह प्रूव किया है कि red chilli peppers blood cholesterol, triglyceride levels और प्लेटलेट एग्रीगेशन का काम करता है, और कोई कल्चर्स में तो ये भी बताया है कि लाल मिर्च की वजह से lower rate of heart attack, stroke और पल्मोनरी एम्बोलिज्म भी होता है। कैंसर सेल्स के स्प्रेड होने का कॉज क्या है? साइंटिस्ट ने बताया है कि सबसे ज्यादा कैंसर रिलेटेड डेथ्स होती है जब कैंसर डिस्टेंट साइट्स पर स्प्रेड हो जाता है। लंग कैंसर सेकेंडरी लोकेशंस पर भी स्प्रेड होते हैं, जैसे कि ब्रेन, लीवर और बोन, जिससे ट्रीटमेंट करना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। कैंसर सेल्स को क्योर कैसे करने का? स्टडीज बताती है कि कैप्सेसिन जो chili peppers में मिलता है वो नोवल थेरेपी में यूज किया जाता है, जिससे लंग कैंसर को स्प्रेड होने से स्टॉप किया जाता है। ये फर्स्ट स्टेप है मेटास्टेटिक प्रोसेस में। कहते हैं कि एक दिन कैप्सेसिन को केमोथेराप्यूटिक्स के साथ कंबाइन करके variety of lung cancer treatments में यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों थे ना ये कुछ मजेदार फायदे रेड chilli peppers के। और अगर आपके पास भी रेड chilli peppers से जुड़ी और भी कुछ जानकारी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए। और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों, धन्यवाद।